अलू इसारुखान कौन है महारा ये जवानी फिल्म का हीरो है पिलानिंग करके उठालो साले को मुझे क्यों पकड़वाया साले मैं जवान फिल्म का हीरो हूँ ओए जवानी फिल्म के बाता तुने जो एक घर करोड कमाए हैं उसमें से 500 करोड मुझे दे दे दो सारा पैसा तो हमारे अबुजान दुभई लेकर चले गए अब हमारे पाल पचा है बाबाजी का छुल्डू आइडिया अरे बेटा यह क्या कर रहा है तू डैडिस पलंग में और चादर में खत्मल हो गए है मम्मी ने मुझे बोला है तो यह सुब काम मैं करूंगा वह हमेशा मुझे नाराज रहती है मार्ती उट्टी रहती है काम करूंगा तो खुष हो जाएगी ठीक है आप ही मार करवार है यह कैसा कर रहा टिया मेरे हटों से लाट मुझे मारना चाहता है अटा गिसा सब्सक्क्राइब्स झाणि अधरी मार को मारता वारा के मोखें खत्मल को मीथा मेरे मेरे कौन लबटी ने बोला था क्यों जूट बोल रहे हो इतने बड़े हो गई कुछ तो शर्म करो बलकी मैंने तो मना किया था कि मम्मी सो रही है ऐसा मत करो जज साहब मैं अपने पती को तलाग देना चाहती हूँ अरे बेटी ऐसा क्यों क्या हुआ जज साहब मेरा पती रात को दो बजे घर आया बोलने लगे तुम मुझे इतना प्यार करती हो रंजना ये तो अच्छी बात है इसमें तो तलाग का कोई वज़ा ही नहीं है बिलकुल अज़साब क्योंकि मेरा राम रंजना नहीं निर्मला है सुनो मुझे आजारूपे दे तो मुझे पारलर जाना है एक सेकर अरे पांच हजार क्योंकि है हजारी जैसे तुम्हारी शगल है हजार में कुछ होगा हॉमा फैंसाथ रोम्यो तुझे विलोम यानी उल्टा शब्द पता है हाँ ठीके पताना सच जूट गंदा साफ खुबसूरत लटसूरत सोना चौंदी गलप्ध हो गया सही हो गया अरे बेवकूफ अरे संगजदार भागल हो गया के तू नर्गल हो गया के तू अरे तूजा अरे तूजा अरे तूजा कौन थी वह जो गूर गूर के देख रही थी कल तुम्हें अरे रुजा यार तू दिमाघ खराब नकल अभी उसे भी समझाना है कर तू कोन है जिसका कोई नहीं होता उसका मॉबाइल होता है और जिसके पास मॉबाइल होता है वो किसी कानी होता येलो प्याजी दस रुपे केवल दस रुपे? मेरे लिए ये बेज़ती है तो बार नहीं करचाकता